या देवी सर्वभूतेषु चन्द्रघंटा रूपेण संस्थिता, नमः तस्य नमः तस्य तस्य नमो नमः। नवरात्र के तीसरे दिन आदिशक्ति माता विंध्यवासिनी की चंद्रघंटा के रूप में पूजा अर्चना की जाती है। भक्तों के कल्याण के लिए आदिशक्ति विंध्यवासिनी नवरात्र के नौ दिनों में शक्ति के नौ रूपों में दर्शन देती है। आदिशक्ति की चंद्रघंटा के रूप में पूजा आराधना की जाती है।
अनादिकाल से आस्था का केंद्र रहे विंध्याचल में विंध्य पर्वत व पतित पावन माँ भागीरथी के संगम तट पर श्री यंत्र पर विराजमान है माँ विंध्यवासिनी को तीसरे दिन चंद्रघंटा के रूप में पूजा जाता है। भारत के मानक समय के लिए बिंदु के रूप में स्थापित विंध्य क्षेत्र में माँ को विंध्यवासिनी अर्थात विंध्यवासिनी के नाम से भक्तों के कष्ट दूर करने वाला माना गया है। जहां एक ओर माँ चंद्रघंटा दुष्टों के सहार हेतु अपने घटकों से करती है, वहीं भक्तों के कष्टों का नाश भी घंटे से निकलने वाली ध्वनि से ही हो जाती है। प्रत्येक प्राणी को सद्मार्ग पर प्रेरित करने वाली माँ चंद्रघंटा सभी के लिए आराध्य देवी है। विद्वान यह भी बताते हैं कि मंदिर में घंटा लगाने का धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों महत्व है। साधकों के मणिपूर्वक चक्र जागृत होते हैं। साथ ही भक्तों को हलवा पूड़ी का भोग माँ को अर्पण करने से इस दिन समस्त मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं।
आज तीसरा दिन माँ का चंद्रघंटा माता का तीसरा दिन है। आज के दिन का जो स्वरूप है माँ का, वो है माँ दुर्गा का स्वरूप। इसमें माँ चंद्रमा को, अर्ध चंद्रमा को अपने मस्तक पर विराजमान करती हैं, जिसके कारण माँ चंद्रघंटा नाम से विश्व में प्रसिद्ध हैं। आज के दिन दूध से बनी मिठाई, दूध से बना खीर चढ़ाने से घर में अक्षय लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। जिन्हें पुत्र नहीं है, ये वो यदि दूध से बना खीर माँ को भोग लगाएं तो निसंदेह उस खीर को खाने से माँ के आशीर्वाद से उनके घर में सुख शांति व संतान की प्राप्ति होती है।
माँ चंद्रघंटा के रूप में देवी की आराधना से मणि चक्र जागृत होता है, जिससे व्यक्ति का समय चक्र परिवर्तित होता है। धाम में आने वाले भक्त यहाँ आकर बहुत खुश हैं। भक्तों का कहना है कि माता रानी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करती हैं। पिछले कई वर्षों से देवी पाठ करने वाले भक्तों की झोली माँ ने भर दिया है। आने वाले भक्त मन की मुराद पूरी होने से बहुत खुशी की अनुभूति भी करते हैं।
उन्नाव से मैं UP से आया हूँ जी। और हम हमेशा माता जी की चरणों में आता रहता हूँ और माता जी की विंध्यवासिनी माता की बहुत बड़ी कृपा है।
हमारा भी नाती उसी के आशीर्वाद से है तो हम उनको मुंडन कराने आए हैं।
नवरात्र में नौ दिन तक मां के अलग अलग रूपों की पूजा कर भक्त सभी कष्टों से छुटकारा पाते हैं। माता के किसी भी रूप में दर्शन करने मात्र से प्राणी के शरीर में नई ऊर्जा, नया उत्साह व सद्विचार का संचार होता है।
मैं विंध्याचल माता पे आई हूँ बहुत अच्छा लग रहा है दर्शन करने आई हूँ। बहुत सुकून मिलता है हमको।
मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।